Hello and welcome to my YouTube channel the online education point. आज हम आपके लिए जीके का प्रैक्टिस सेट पार्ट एट लेकर आए हैं, जो Navy, Airforce, NDA, DRDO, CGL, SSC के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में हम लोगों ने बीस तक कवर किया और यहाँ पर हम इक्कीस से देखेंगे, देखते हैं। ठीक है, सबसे नवीन पर्वत किसे माना जाता है, यानी सबसे नया पर्वत किस पर्वत को कहा जाता है? आपके ऑप्शन है, हैं ए हिंदुकुश पर्वतमाला को, बी अरावली पर्वतमाला को, सी हिमालय को, डी नीलगिरी पर्वत को। So the correct answer is C Himalaya को। किसे माना जाता है? हिमालय को। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के किस राज्य का प्राचीन नाम नेफा था? यानी भारत के पुराना किस राज्य का पुराना नाम नेफा था? आपके ऑप्शन है A Assam, B Meghalaya, C Sikkim, D Arunachal Pradesh. So the correct answer is D Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh का पुराना नाम नेफा था। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, भारत की प्रथम जनगणना की शुरुआत लॉर्ड मेयो मेयो की के शासनकाल में किस वर्ष की गई थी, की, की हुई थी? आपके ऑप्शन है ए अठारह सौ पैंसठ में, बी अठारह सौ बहत्तर में, सी अठारह सौ इक्यासी में, डी अठारह सौ अट्ठासी में। So the correct answer is B अठारह सौ बहत्तर में। अठारह सौ बहत्तर में भारत भारत में फर्स्ट जनगणना अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में शुरू हुई थी और नियमित दशकीय यानी हर दस वर्ष की शुरुआत जनगणना की शुरुआत अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। कब हुई थी? अठारह सौ इक्यासी में, हर दस वर्ष के। ठीक, लेकिन प्रथम बार लॉर्ड मेयो के शासनकाल में अठारह सौ बहत्तर में हुआ था। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, सबसे गर्म एवं चमकीला यानी हॉट एंड ब्राइटेस्ट प्लानेट यानी ग्रह कौन है? ए बुध, बी शनि, सी शुक्र, D Mangal. So the correct answer is C शुक्र यानी वेनस। वेनस को सबसे गर्म एवं ब्राइटेस्ट यानी चमकीला ग्रह माना जाता है। और इसके रेवोल्यूशनरी पीरियड को देखें तो two two four point seven days अर्थ का दो सौ चौबीस पॉइंट सात दिन के बराबर होता है जो सूर्य का चक्कर लगाता है ये।
ठीक, नेक्स्ट देखते हैं 25 नंबर, सूर्य के सबसे निकट स्थित ग्रह है, माने सूर्य के सबसे निकट स्थित ग्रह कौन सा है? ए पृथ्वी, बी शुक्र, सी शनि, डी बुध है, यानी अर्थ, वेनस, सैटर्न या Mercury. So the correct answer is D Budh है। मैंने आपको ट्रिक भी बताया था, जो बुध ग्रह है वो सबसे नज़दीक है सूर्य के। मैंने आपको ट्रिक भी बताया था याद करने का, according to the distance. My very educated educated mother just serve us नाश्ता, आप इसे कहीं नोट कर लीजिए। My very educated mother just serve us नाश्ता। माई का फर्स्ट लेटर एम यानी मरकरी, वी से वेनस, ई से अर्थ, यहाँ एम से मार्स। आप इसी तरह से आप उसको याद कर सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं 26 नंबर, सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए बृहस्पति, बी शुक्र, सी बुध या D Shani. So the correct answer is A Brihaspati, यानी जुपिटर के पास सर्वाधिक उपग्रह है यानी सैटेलाइट्स हैं। नेक्स्ट देखते हैं 27 नंबर, भारत की प्रथम नियमित जनगणना 1881 ईस्वी में किसके शासनकाल में शुरू हुआ था? भारत के प्रथम नियमित यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, नियमित दिया हुआ है, जो नियम से हो, ठीक, वो किसके शासनकाल में शुरू हुआ था? आपके ऑप्शन है A Lord Lytton, B Lord Mayo, C Lord Dalhousie, D Lord Ripon. So the correct answer is D Lord Ripon. यहाँ पर शुरू हुआ था पहली बार 1872 में, लेकिन उस उस दौरान कौन थे यहाँ के वायसराय? तो यहाँ के वायसराय थे लॉर्ड मेयो। कौन थे? लॉर्ड मेयो। लेकिन जब नियमित शुरू हुआ तो उन, अभी उनका शासनकाल में किनका लॉर्ड रिपन का शासनकाल था। किनका था? लॉर्ड रिपन का। ठीक है, आप यहाँ पर कंफ्यूजन मत होइएगा। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं 28 नंबर, क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच में स्थित है? आपके ऑप्शन है ए शनि एवं अरुण, बी पृथ्वी एवं शुक्र, सी बृहस्पति एंड शुक्र, D Brihaspati and Mangal. So the correct answer is D Brihaspati and Brihaspati and Mangal. ठीक, नेक्स्ट देखते हैं सी ऑफ ट्रांसक्विलिटी कहाँ पर स्थित है? यानी शांति का सागर, सी ऑफ ट्रांसक्विलिटी यानी शांति का सागर कहाँ पर है? ए पृथ्वी पर, बी शुक्र पर, सी मंगल पर या डी चंद्रमा पर। So the correct answer is D चंद्रमा पर। चंद्रमा पर जो धूल के समुद्र हैं उसे tree of sea of tranquillity कहा जाता है। आप इसे नोट कर लीजिएगा। सी ऑफ ट्रांसक्विलिटी का मतलब होता है शांति का सागर। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी नंबर, बिना उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? बिना उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए बुध एंड शुक्र, बी बुध एंड मंगल, सी मंगल एंड शुक्र, D Arun and Pluto. So the correct answer is A Budh and Shukra, यानी मरकरी एंड वेनस के पास कोई ग्रह नहीं, उपग्रह नहीं है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं, भोर या सांझ का तारा किसे, किस ग्रह को कहा जाता है? नहीं, which planet is known as the morning and evening star? आपके ऑप्शन है ए बृहस्पति यानी जुपिटर, बी वेनस यानी शुक्र, सी बुध यानी मरकरी, डी सैटर्न यानी शनि। आपके ऑप्शन है ये। So the correct answer is B यानी वेनस को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? वेनस को। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी, थर्टी टू नंबर, सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? सबसे बड़ा उपग्रह, द लार्जेस्ट सैटेलाइट। ठीक, नेम द लार्जेस्ट सैटेलाइट। आपके ऑप्शन है A Deimos, B Phobos, C Titania या टाइटन्स होगा, यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक है, D Ganymede. So the correct answer is D, क्या होगा? डीमोस, गेन, सॉरी गैनीमेडे, गैनीमेड। ठीक है, जो जुपिटर प्लानेट का है, जुपिटर प्लानेट का सबसे बड़ा ग्रह, सबसे बड़ा उपग्रह, और ये, ये जितने सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। ठीक है, जो मरकरी से आठ गुना यानी एट परसेंट मरकरी से बड़ा है और चंद्रमा से टू पॉइंट टू टाइम्स, कितना? टू पॉइंट टू टाइम्स बड़ा है। मरकरी से एट परसेंट और चंद्रमा से टू पॉइंट टू टाइम्स है। आप याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी थ्री नंबर, जनगणना का महाविभाजक वर्ष माना जाता है। किस वर्ष को ग्रेट डिवीजन डे कहा जाता है? Great division day of population यानी किस वर्ष को कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए उन्नीस सौ ग्यारह को, बी उन्नीस सौ इक्कीस को, सी उन्नीस सौ इक्यावन को, डी उन्नीस सौ इक्यासी को।
So the correct answer is 1921 को। 1921 को जनगणना का महाविभाजक यानी ग्रेट डिवीजन डे कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं 34 नंबर, सौरमंडल का सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह है। आपके ऑप्शन हैं ए बृहस्पति, बी शुक्र, सी बुध, D Shani. So the correct answer is A Brihaspati. Brihaspati सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह है सौरमंडल का। नेक्स्ट देखते हैं 35 नंबर, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए 11 जुलाई को, बी 12 जुलाई 12 जून को, सी 12 अगस्त को, डी 8 मार्च को। आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे डी 8 मार्च को। 8 मार्च को विश्व यानी वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? A epigraphy, B pomology, C dendrology या D demography. So the correct answer is D demography. जनसंख्या का अध्ययन यानी स्टडी ऑफ पॉपुलेशन डेमोग्राफी कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं 37 नंबर, भारत का कुल जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है? यानी एक किलोमीटर एक किलो वर्ग मीटर में कितने लोग रहते हैं? आपके ऑप्शन है ए 280 व्यक्ति, आप बी 282 व्यक्ति, 382 व्यक्ति, सी 480 व्यक्ति, डी 540 व्यक्ति। So the correct answer is B 382 व्यक्ति। ये ये जो 382 व्यक्ति है 2011 का सेंसस है, अभी न्यू सेंसस नहीं आया है जो टू 2021 में आएगा। नेक्स्ट देखते हैं 38 नंबर, पृथ्वी के विपरीत दिशा में घूमने वाला ग्रह कौन है? ए आपके ऑप्शन है ए अरुण एंड शुक्र, बी शुक्र एंड बुध, सी शनि एवं मंगल, D Varun and Arun. So the correct answer is A Arun and Shukra यानी वेनस एंड यूरेनस। ठीक, यूरेनस एंड वेनस आप इसे याद कर लीजिएगा, जो पृथ्वी के विपरीत दिशा में घूमते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं थर्टी नाइन नंबर, भू स्थिर उपग्रह की ऊंचाई कितनी होती है? What is the height of geo geo station satellite? आपके ऑप्शन है ए बत्तीस सौ किलोमीटर, बी आठ सौ किलोमीटर, सी चौंतीस सौ किलोमीटर, डी छत्तीस सौ kilometre. So the correct answer is D छत्तीस सौ किलोमीटर। आपको ये इसकी ऊंचाई एग्जैक्ट बता दे रहा हूँ, पैंतीस हजार सात सौ छियासी किलोमीटर होते हैं। कितने? पैंतीस हजार सात सौ छियासी किलोमीटर ऊंचाई पर जियो स्टेशन सैटेलाइट को स्थापित किया जाता है। ठीक, अब इसको अप्रॉक्स में छत्तीस सौ छत्तीस हजार किलोमीटर का लिखा जाता है। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं फोर्टी नंबर, चंद्रमा किस ग्रह का एकमात्र उपग्रह है? ये सिंपल सा क्वेश्चन है। So the correct answer is B. Next देखते हैं फोर्टी वन नंबर, भारत का कुल लिंगानुपात प्रति हजार पुरुष कितना है? ए नौ सौ तिरालीस महिलाएं, बी आठ सौ तिरालीस महिलाएं, सी सात सौ तिरालीस महिलाएं, डी नौ सौ अड़तालीस महिलाएं। यानी लिंगानुपात प्रति हजार पुरुष यानी एक हजार पुरुष पर कितनी महिलाएं हैं? So the correct answer is A नौ सौ तिरालीस, यानी एक हजार पुरुष पर नौ सौ तिरालीस महिलाएं हैं। ठीक, आप इसको याद कर लीजिएगा, ये भी 2011 के सेंसस के अनुसार है। नेक्स्ट देखते हैं, एक समुद्र मील कितने किलोमीटर के बराबर होता है? ये पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूं। एक समुद्र मील कितने के बराबर होता है? ए आपके ऑप्शन है A two point eight five two kilometre, B one point three five six kilometre, C one point eight five two kilometre, D one point seven five six kilometre. So the correct answer is C. क्या हो जाएगा? सी, यानी one nautical mile N M is equal to one point eight five two kilometre होता है। ठीक है, आप इसको याद कर लीजिएगा, मैंने पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ कि वन नॉटिकल माइल यानी समुद्र की जो दूरी होती है वो नॉटिकल माइल नॉटिकल्स माइल में मेजर की जाती है, और नॉटिकल माइल्स और किलोमीटर में डिफरेंट होता है। जो वन नॉटिकल माइल्स होता है वो one point eight five two kilometre के बराबर होता है। ठीक है, सो आज के लिए बस इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में फिर से ट्वेंटी कवर करेंगे। सो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.